जा रहा। लेकिन उसके पहले लिखा है कि नूह के साथ एक घटना घट जाती है और वो घटना क्या है? उत्पत्ति का नौ का बीस से उनतीस तक। अच्छा घटना क्या घटी? नहीं लिखा है। बाइबल में भी नहीं लिखा है, जशर की किताबें में नहीं लिखा है, मुझे नहीं मिला अभी तक तो। नहीं लिखा है, बट मैं उसको रखूँगा और ये घटना घटती है इस आदमी के द्वारा जो नूह का सबसे छोटा बेटा है, जिसका नाम है हाम। और मैंने इसकी फोटो ऐसी रखी है, आपको लग रहा होगा कि ये अफ्रीकन है। जी हाँ, क्योंकि हाम का जो वंशज है ना वो अफ्रीकन हो जाता है, इथोपियन, अफ्रीका, मिस्र, उस लाइन में जाता है। और हाम के जो बच्चे थे, हाम के जो बच्चे थे ना, उसमें काले बच्चे भी पैदा होते जा रहे थे और गोरे बच्चे भी पैदा होते जा रहे थे, गोरे या सावले। आइए देखते हैं क्या हुआ। लिखा है कि उत्पत्ति की किताब नौ का इक्कीस में लिखा है कि नूह ने दाख मधु बनाया और उसे पिया, वह मतवाला हो गया और अपने तंबू में लेट गया। नूह कोई कपड़ा नहीं पहना था। अब यहां पे आपको समझना क्या पता है कि नूह ने दाख की बारी लगाई और दाख मधु बनाया और उसको ऐसा बनाया कि वो पी के मतवाला हो जाए, और ऐसा मतवाला हो गया कि उसके बदन पे कपड़े नहीं थे। और फिर आगे जो कि मैंने नहीं रखा, उसके दो भाई आते हैं पीछे की तरफ घूमकर, उल्टा घूमकर चादर हाथ में लेते हैं और इसके ऊपर डालते हैं, जैसे आप फोटो देख रहे हैं। लेकिन ये लिखा है कि नूह को जब होश आया, जब उसको रखूंगा, जब उसको होश आया, जब उसको पता चला कि हमने मेरे साथ में क्या किया, रखूंगा मैं, तो उसको वो श्राप देता है या फिर उसके वंश को, खास करके कनान को। और आप जानते हैं कनान इजरायलियों को देने वाला प्रतिज्ञा का देश, और उसमें क्या क्या घटा ये भी आप जानते हैं। और उसके बाद जो आगे है आपको पता चल जाएगा, ठीक है ना। ना दोस्तों, इसके बीच में मैं एक इंटरेस्टिंग पार्ट रखना चाहता हूं और वो है ये वाला, पहले देख लीजिएगा। लिखा है कि wine with alcohol, wine without alcohol. पहले इसको मैं आपको समझा देता हूं। ऊपर वाला, लूत की दो बेटियां थीं और उनके दोनों बेटियों ने भी वही पिलाया लूत को, जिसके चलते लिखा है कि वो मतवाला हो गया, यानी कि दाखमधु पिलाया और वो मतवाला हो गया। और अनोक ने, माफ, हाँ, नूह ने भी शा-, अ, क्या कहते हैं, दाखरस पिया, यानी कि अल्कोहल वाला, और वो भी मतवाला हो गया। लेकिन जब जीसस ने बनाया था, जिसको कहते हैं कि यीशु का पहला चमत्कार, तो वो वाइन जरूर था लेकिन विदाउट अल्कोहल था वो। तो बाइबल अंगूर के जूस को भी वाइन कहती है इंग्लिश में, और जिस अंगूर के जूस में नशा मिला हो, जिससे, जिसको पीकर लोग मतवाले हो जाते हैं, उसको भी वाइन कहती है। दोनों को वाइन कहती है। तो गड़बड़ नहीं करना।
और जो पौलुस ने इसको कहा था ना तिमोथी को, पहला तिमोथी पांच का तेईस अगर मैं गलत नहीं हूं, पेट के दर्द के कारण, तो वो भी अंगूर का जूस था, क्योंकि साफ लिखा है कि जब यीशु ने कहा जाकर पिलाओ तो भोज के प्रधान ने उसको पिया, और ये नहीं कहा कि पी के मतवाला होगा, उसने बिल्कुल होश में था, उसने कहा कि इतना अच्छा दाखरस अब तक कहाँ रखा। तो दाखरस का कनेक्शन मैंने बीच में ऐसा दिया था कि दाखरस जिसको पीकर वो कहता है इतना अच्छा उत्तम दाखरस अब तक कहाँ रखा था। इसका मतलब है कि वो दाखरस वो बन चुका था जिसको बनने के लिए सालों लगते हैं, बरसों लगते हैं। और मैंने क्या कहा था कि परमेश्वर ने चुटकियों में कहा चीजें हो जाए, सूरज, चांद, सोलर सिस्टम, पृथ्वी, जीव जंतु, सब कहा कहा कहा। तो जिसको बरसों लगते हैं ना, परमेश्वर ऐसे बनाता है। तो यीशु ने भी आकर वही चीज किया, बोला जिस दाखरस को बरसों लगते हैं ना, मैं एक चिन्ह देता हूं, ऐसे बनते हैं। तो ये मैंने कनेक्शन दिया था। ओके, यहां तक आप समझ गए। ओके, अब वापस आते हैं हाम के पास में। तो लिखा है कि नौ का चौबीस में, बाद में नूह सोकर उठा, वह दाख मधु के कारण सो रहा था, मतलब पी लिया था इसलिए सो रहा, मत वाला, नशा वाला। तब उसे पता चला कि उसके सबसे छोटे पुत्र हाम ने उसके बारे में क्या किया। ऐसे अनुमान लगा सकते हैं कि इस व्यक्ति ने किसी व्यक्ति को भेजा हो, स्त्री वगैरह को, और उसके साथ ऐसा कुछ किया हो या इसने कुछ किया हो, स्पष्ट नहीं है। लेकिन नूह को पता चल गया और उसके बाद बेड़ा गर्क। ओके।